नमस्ता डेली डारी नियोस में आप सभी का स्वागत हैं नावरिक्ता संशोधन एक्ट के खिलाफ देश भर में प्रदर्शन जारी है दिली में विरोध प्रदर्शन के बीच कई लाकों में इंटरनेट कॉलिंग, SMS स्विधा बंद कर दी गई है लेफ्ट पार्टियों ने आज भारत बंद का आववहन किया है प्रदर्शन को देखते हुए देश के कई हिस्सों में धारा 144 लगाई गई है उतरप्रदेश, करनाटक, बिहार, तिलंगाना, दिली के कई हिस्सों में प्रदर्शन हो रहे है लेफ्ट पार्टियों ने देश्व्या पे बंद बुलाने का Inhale पार्टियों ने केंध्र सरकार के द्वारा लाए गई नागरिकता सठ्शोधन के एक्ट के खिलाफ बंद बलाया है गुरुवार सुबह ही बिहार के कुछ लाकों में लेफ्ट कारिकर्टाओं ने ट्रेन को रोक दिया बता दें कि कुल साथ संगटनों ने आज लाल किले से अपने प्रदर्शन की शुरुवात की है हलाकि दिली पुलिस ने इस प्रदर्शन की इजाज़त नहीं दी थी साथ ही आपको ये भी बता दें कि दिली पुलिस ने लाल किले इलाके में प्रदर्शन कारियों को हिरासत में लिया है इस शेतर में पुलिस ने धारा 144 लागू की हुई है प्रदर्शन की गंभीरता को देखते हुए पटेल चौक, लोकल लेर्मार्ग, उद्योग भवन, आईटीयो, प्रगती मेदाम खान मार्केट, केंडरे सचीवाले मैट्रो स्टेशन भी बंद किये गए हैं बताने की उत्तर प्रदेश में हालात गंभी हैं, पूरे उत्तर प्रदेश में धारा 144 लगाई गई हैं नागरिंकत संजोधन एक्ट के मद्यनसर हैदरबाद पूलिस ने ट्वीड किया है कि आज किसी भी रैली प्रदेशन की इजाज़त नहीं दी गई है, लेकिन उसके बाद भी लोक सडकों पर उत्रे हुए हैं